दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों कल के मैच में यानी कि कल दूसरा भारत और वेस्ट इंडीज के बीच में मुकाबला खेला गया। भारत और वेस्ट इंडीज के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए दूसरे वनडे मैच में भारतीय cricket टीम ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए वेस्ट इंडीज को 44 रनों से हरा दिया। इस मैच के साथ ही टीम इंडिया ने 3 मैचों के वनडे सीरीज में 2-0 की अजेय बढ़त भी हासिल कर ली। भारत के 238 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी मेहमान टीम 46 ओवर में 193 रन पर ही सिमट गई। भारत की तरफ से सूर्य कुमार यादव ने सर्वाधिक 64 रन बनाए तो प्रसिद्ध कृष्णा ने 4 विकेट झटके। आइए इस मैच के पूरे हाईलाइट के बारे में आप बात करते हैं। भारतीय cricket टीम ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए वेस्ट इंडीज को 44 रनों से कल बड़ी मात दी। पहले मैच में 176 रनों से हराने के बाद दूसरे मैच में भी भारत वेस्ट इंडीज को जीतने में कामयाब रहा और 44 रनों से इस मैच को अपने नाम किया। जीत की बात करें तो 2-0 की बढ़त भारत के पास हो गई है। भारत के 238 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी वेस्ट इंडीज की टीम सिर्फ 46 ओवर में ही 193 रन पर ही सिमट गई और 44 रनों से पीछे रह गई। मैच की बात करें तो वेस्ट इंडीज के कप्तान निकोलस पूरन ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी का न्योता दिया। इसके बाद भारत की शुरुआत निराशाजनक रही। टीम इंडिया ने 9 रनों के स्कोर पर कप्तान रोहित शर्मा का विकेट गंवाया और इसके बाद 43 रन के स्कोर पर विराट कोहली और ऋषभ पंत भी पवेलियन पर लौट गए। हालांकि इसके बाद सूर्य कुमार यादव और केएल राहुल ने मिलकर पारी को संभाला और चौथे विकेट के लिए 91 रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की। लेकिन अगर बात करें राहुल की तो 49 रनों के स्कोर पर रन आउट हो गए और उसके बाद भारतीय टीम को एक और फिर से झटका लगा। 50 ओवर में 9 विकेट खोकर 237 रन ही बन पाए थे भारत की ओर से। भारत की ओर से सूर्य कुमार यादव ने इस दौरान अपना अर्धशतक पूरा किया और सबसे अधिक 64 रन बनाए। तो दोस्तों ये थी कल के मैच की जानकारी और अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। एक बार पूरी जानकारी हम आपको फिर से सुना देते हैं। दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों कल के मैच में यानी कि कल दूसरा भारत और वेस्ट इंडीज के बीच में मुकाबला खेला गया। भारत और वेस्ट इंडीज के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए दूसरे वनडे मैच में भारतीय cricket टीम ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए वेस्ट इंडीज को 44 रनों से हरा दिया। इस मैच के साथ ही टीम इंडिया ने 3 मैचों के वनडे सीरीज में 2-0 की अजेय बढ़त भी हासिल कर ली।
भारत के 238 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी मेहमान टीम 46 ओवर में 193 रन पर ही सिमट गई। भारत की तरफ से सूर्य कुमार यादव ने सर्वाधिक 64 रन बनाए तो प्रसिद्ध कृष्णा ने 4 विकेट झटके। आइए इस मैच के पूरे हाईलाइट के बारे में आप बात करते हैं। भारतीय cricket टीम ने शानदार खेल का प्रदर्शन करते हुए वेस्ट इंडीज को 44 रनों से कल बड़ी मात दी। पहले मैच में 176 रनों से हराने के बाद दूसरे मैच में भी भारत वेस्ट इंडीज को जीतने में कामयाब रहा और 44 रनों से इस मैच को अपने नाम किया। जीत की बात करें तो 2-0 की बढ़त भारत के पास हो गई है। भारत के 238 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी वेस्ट इंडीज की टीम सिर्फ 46 ओवर में ही 193 रन पर ही सिमट गई और 44 रनों से पीछे रह गई। मैच की बात करें तो वेस्ट इंडीज के कप्तान निकोलस पूरन ने टॉस जीतकर भारत को पहले बल्लेबाजी का न्योता दिया। इसके बाद भारत की शुरुआत निराशाजनक रही। टीम इंडिया ने 9 रनों के स्कोर पर कप्तान रोहित शर्मा का विकेट गंवाया और इसके बाद 43 रन के स्कोर पर विराट कोहली और ऋषभ पंत भी पवेलियन पर लौट गए। हालांकि इसके बाद सूर्य कुमार यादव और केएल राहुल ने मिलकर पारी को संभाला और चौथे विकेट के लिए 91 रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी की। लेकिन अगर बात करें राहुल की तो 49 रनों के स्कोर पर रन आउट हो गए और उसके बाद भारतीय टीम को एक और फिर से झटका लगा। 50 ओवर में 9 विकेट खोकर 237 रन ही बन पाए थे भारत की ओर से। भारत की ओर से सूर्य कुमार यादव ने इस दौरान अपना अर्धशतक पूरा किया और सबसे अधिक 64 रन बनाई। तो दोस्तों ये थी कल के मैच की जानकारी और अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। एक बार पूरी जानकारी हम आपको फिर से सुना देते हैं।